Hello class 7, welcome to my online class. This is the mathematics class of your full video, यानी in this video we will cover all parts, part 1, part 2, part 3 and part 4, यानी कि ऑल इन वन, यानी कि सारे के सारे आपको अब इसमें एक वीडियो के अंदर हम कवर कर देंगे, ठीक ना। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं जो हमको स्टार्टिंग है हमारा क्या है, डेसिमल। क्या चीज़ से हमको स्टार्ट करना है, डेसिमल। जो आप लोगों को हम पढ़ाए हैं ऑनलाइन क्लासेस में भी बताया गया है डेसिमल्स के बारे में। तो आज हम लोग फिर से एक बार और रिवीजन क्लास देख लिया जाए, ठीक। डेसिमल होता क्या है, डेसिमल के बारे में हम लोग को क्या पढ़ना है वगैरह वगैरह, मतलब जो जो पार्ट्स हम लोग डेसिमल मिलता जाएगा उसे उसे देखते जाएंगे। देखिए डेसिमल, डेसिमल मतलब होता है बिंदु या पॉइंट, दशमलव। डेसिमल का एक्चुअल हिंदी होता क्या है, दशमलव। और लगता है ना अजीब लगता होगा आप लोगों को, लेकिन एक्चुअल में होता ही है दशमलव, तो क्या कहा जाए। चलिए देखा जाए डेसिमल का हम लोग डिफाइन करना होगा तो कैसे करेंगे कि the numbers expressed in decimal form are called decimal. वैसे नंबर्स को डेसिमल फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाए, बताया जाए, सजाया जाए, उससे हम लोग क्या कहेंगे, डेसिमल कहेंगे। क्या कहेंगे, डेसिमल कहेंगे। फिर से एक बार definition, the numbers expressed in decimal form are called decimal, ठीक। एग्जाम्पल 6.8, 16.73, 7.364, 5.053 ईटीसी। अब देखिए ये पॉइंट के बाद 8 था, यहाँ पॉइंट के बाद 73 है, तो आप इसको कभी 73 मत पढ़िएगा, ठीक ना। इसको कभी भी आप क्या 73 मत पढ़िएगा, इसको आप 364 नहीं पढ़ सकते हैं। इसको क्या पढ़ेंगे हम लोग, 7.364। क्या बोलेंगे, 7.364। इसको बोलेंगे 0.053, ठीक ना। समझ में आ गया। चलिए अगला है हमारा a decimal has two parts namely. एक डेसिमल के कितने पार्ट्स होते हैं, दो पार्ट्स। कौन कौन, whole number part and decimal part. कौन कौन बोले हमने, whole number part, decimal part, ठीक।
The these parts are separated by dot called decimal point. और ये पार्ट्स को हम लोग किस से सेपरेट करते हैं? डॉट से, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? डेसिमल पॉइंट कहते हैं, ठीक ना। The part on the left side of the decimal point is the whole number part. यानी वैसे पार्ट जो डेसिमल पॉइंट के लेफ्ट साइड में हो उसे हम लोग क्या कहेंगे? होल नंबर पार्ट कहेंगे। And that on its right side is the decimal part. अगर और वो राइट साइड में हो तो डेसिमल पार्ट उसको कहेंगे, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए 73.62, तो ये लेफ्ट साइड है, ये हमारा राइट साइड है, ये लेफ्ट साइड और ये राइट साइड। तो लेफ्ट साइड को हमने अभी बोला कि लेफ्ट साइड पार्ट को हम लोग क्या कहेंगे? होल पार्ट कहेंगे। और राइट साइड वाले पार्ट को क्या कहेंगे? डेसिमल पार्ट कहेंगे, ठीक। समझ में आया कि the part on the left side of the decimal point, left side of the decimal point is called whole part and right side of the decimal point is called decimal part, ठीक। आगे देखते हैं डेसिमल प्लेसेस। डेसिमल प्लेसेस किसको बोलेंगे, ठीक। देखिए इसका डेफिनेशन है कि the number at a digit content in the decimal part of the of a decimal gives the number of decimal places. यानी कि the number of digit content in decimal part, जितने number of digit decimal parts में होंगे उन्हीं को हम लोग क्या कहेंगे? डेसिमल प्लेसेस कहेंगे। यानी कि 5.74, तो डेसिमल के बाद कितने डेसिमल पार्ट में कितने नंबर हैं? 1 2, तो हम लोग बोलेंगे 5.74 हैज 2 डेसिमल प्लेसेस, ठीक। 5.74 हैज 2 डेसिमल प्लेसेस। 8.536 हैज 3 डेसिमल प्लेसेस। इसके कितने प्लेसेस हैं? 3 डेसिमल प्लेसेस है। अगला देखिए हमारा है लाइक डेसिमल। लाइक डेसिमल किसको बोलते हैं? Decimals having the same number of decimal places are called like decimal. यानी वैसे डेसिमल पार्ट जिसके डेसिमल के बाद डेसिमल प्लेसेस जो है इक्वल हो, यानी कि डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट क्या हो, इक्वल हो, बराबर हो। फिर से एक बार देख लेते हैं।
Decimals having the same number of decimal places are called like decimal. वैसे डेसिमल्स जिनका same number of decimal places हो, जैसे देखिए इसका भी टू है, इसका भी टू है, इसका भी टू है, तो ये क्या है, लाइक डेसिमल है। एग्जाम्पल में six point seven three, eight point zero five, nineteen point six eight E T C, ये सब हो सकते हैं, ठीक ना। चलिए आगे देखते हैं। देखिए अगला है हमारा अनलाइक डेसिमल। अनलाइक डेसिमल किसको कहेंगे? तो decimal having, decimals having different numbers of decimal places are called unlike decimal. यानी वैसे डेसिमल जिसका डेसिमल प्लेस डिफरेंट डिफरेंट हो, यानी किसी का वन डिजिट हो जाएगा, किसी का टू डिजिट होगा, किसी का एक भी नहीं होगा, वैसे को हम लोग क्या कहेंगे, unlike decimal place, unlike decimal कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल हो जाएगा 5.3, 8.64, 10.023 आर कॉल्ड अनलाइक डेसिमल्स। ठीक, चलिए अगला हमारा है इक्विवेलेंट डेसिमल। इक्विवेलेंट डेसिमल में हम क्या बोलेंगे कि equivalent decimals are any decimal numbers that are equals, यानी कि कोई भी डेसिमल नंबर जो इक्वल हो, जैसे मान लीजिए 6.2 इक्वल होगा 6.20 का, पॉइंट के बाद किसी नंबर के लास्ट में, किसी पॉइंट के बाद किसी नंबर यानी पॉइंट के प्लेसेस के लास्ट में अगर जीरो डालते हैं तो जीरो का, जैसे यहाँ पे जीरो है तो इस जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, इस जीरो का भी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन हाँ इसके बराबर जरूर होगा, क्योंकि इसके बाद भी अगर हम जीरो डाल देते हैं तो टू जीरो हो जाएगा, ये भी टू जीरो, तो इक्वल तो हो गया। यानी कि 6.20, 6.200, 6.20, बहुत जितना भी लिखेंगे पॉइंट के बाद, ये सब डिजिट के बाद जीरो, वो सब के सब क्या होंगे, इक्वल होंगे। देखिए इस तरह से हमारा क्या हो जाता है, इक्विवेलेंट डेसिमल हो जाता है, ठीक ना। अब चलते हैं कंपैरिजन ऑफ डेसिमल, यानी डेसिमल में कंपेयर करना कि कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन बराबर है। देखिए कंपेयर करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं, उसको फॉलो करना पड़ता है। To compare two given decimals we follow the following steps to, to do this. Step 1, convert the given decimal into like decimal. Like जो भी डेसिमल दिया रहेगा उसको पहले किसमें कन्वर्ट करना होगा, लाइक डेसिमल में।
First compare the whole part, पहले किसको कंपेयर करना होगा, होल पार्ट को। If the whole number whole part are equal compare the tenth digit and further further. यानी कि कहने का मतलब कि जैसे 6.70 है और 6.34 है, तो सबसे पहले हम होल पार्ट को कंपेयर करेंगे। अगर ये दोनों में कोई बड़ा नज़र आ गया तो वही बड़ा हो गया। अगर होल पार्ट इक्वल है तब किसको कंपेयर करेंगे, टेंथ पार्ट को, इसको। तो ये दोनों में देखिए कौन बड़ा है, सेवन बड़ा है, that means कि हमारा ग्रेटर कौन हो गया, 6.70 ग्रेटर हुआ 6.30 का। यहाँ पे देखिए 3.080 और यहाँ पे 3.08 है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दोनों को लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। कन्वर्ट कर दिए, तीन दोनों के दोनों लाइक डेसिमल में कन्वर्ट हो गए। अब देखिए three three zero zero eight eight zero zero, ये दोनों के दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए। अगला है write the following decimal in ascending order. अब डेसिमल्स को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखने तो आ जाएगा, क्योंकि अब हम तो को तो पता चल गया कि कौन कैसे बड़ा होता है कैसे छोटा होता है। ठीक, जैसे देखिए ये है 5.72, 6.03, 0.8, 0.658 और 7.2। ठीक, तो देखिए ये है हमारा असेंडिंग ऑर्डर में इसको कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने का मेरा मतलब कि सबके डेसिमल प्लेसेस क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो देखिए सबसे पहले फाइंड करेंगे इसमें सबसे ग्रेटेस्ट डेसिमल प्लेस किसका है, तो इसका है, इसका थ्री डेसिमल प्लेसेस है, तो सबको थ्री कर देंगे। तो यहाँ पे टू है तो एक ठो जीरो हम लोग डाल देंगे, यहाँ पे भी एक ठो जीरो, यहाँ पे भी, यहाँ पे दो जीरो डालने पड़ेंगे, ये तो ऑलरेडी थ्री में है, यहाँ पे दो जीरो। अब देखिए कि सबके सब हमारे क्या हो गए, इक्वल डेसिमल प्लेसेस हो गए। अब क्या करेंगे, इसमें हम लोग फाइंड करेंगे कि सब ग्रेटेस्ट कौन है, सबसे बड़ा। तो असेंडिंग ऑर्डर निकालने के लिए हमको सबसे पहले छोटे को करना होता है, सब फाइंड करना होता है। तो देखिए इसमें तो फाइव है, सिक्स है, जीरो जीरो, यानी कि ये दोनों हो सकता है। तो ये दोनों में कौन होगा, तो ये जीरो जीरो दोनों बराबर, यहाँ पे सिक्स है और यहाँ पे एट, यानी कि सबसे छोटा कौन हुआ, सिक्स, यानी ये सबसे पहले ये लिखेंगे, फिर ग्रेटर, फिर zero point eight hundred, eight zero zero, sorry इसको एट हंड्रेड नहीं बोलेंगे, एट जीरो जीरो बोलेंगे। इस फिर इसके बाद है हमारा five point seven two zero, फिर इसके बाद है six point zero three zero, फिर इसके बाद है seven point two double zero. ठीक, इस तरह से हमारा क्या हुआ, हम इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लेकर कर सकते हैं।
अगला है हमारा method of converting a decimal into a fraction. अब एक डेसिमल को हमें फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो देखिए, पहला स्टेप हमारा write the given decimal without the decimal point as the numerator of the fraction. Write the given decimal without the decimal point as the numerator of the fraction. Step 2, in the denominator we followed by as many zeros as there are decimal places. Step 3 है reduce the above fraction to simplest form. यानी कि हम बता क्या रहे हैं कि method of converting a decimal into fraction, decimal को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है। तो पहला स्टेप था कि write the given decimal without the decimal point as the numerator of the fraction. यानी कि जो डेसिमल आपको दिया हुआ है उसका जो डेसिमल उस नंबर को आप लिख लीजिए न्यूमरेटर में विदाउट डेसिमल को, बिना डेसिमल लिखे हुए। और फिर क्या कीजिए कि in the denominator we followed one we followed by as many zero as there are decimal places. और डिनोमिनेटर में क्या करना है, वन लिखना है और उसके बाद डेसिमल प्लेस पे जितने भी नंबर हैं, जितने डेसिमल प्लेसेस हैं, उतना जीरो लिख लेना है। फिर क्या करना है, reduce the above fraction to simplest form. फिर उसको क्या कर देना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है। ठीक, जैसे देखिए एग्जाम्पल हमारा पॉइंट फाइव, तो हमने क्या बताया, फाइव को लिख लीजिए न्यूमरेटर में और फिर नीचे वन लिखिए और पॉइंट के बाद जितने डेसिमल प्लेस है उतना, तो डेसिमल प्लेस वन है तो वन जीरो, और फिर इसको हमने क्या कर दिया, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। ठीक, यहाँ पे देखिए पॉइंट टू फोर है तो टू फोर को हमने नोमिनेटर में लिख लिया और डेसिमल प्लेस है हमारा दो ठो, तो वन पे दो ठो जीरो, और इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके सिक्स बाई में टू फाइव ट्वेंटी फाइव लिख लिया। ठीक, अगला है पॉइंट जीरो एट, तो ये हो जाएगा एट बाई में हंड्रेड, क्योंकि यहाँ पे जीरो लिखने का तो कोई वैल्यू होता नहीं है, तो एट बाई में हंड्रेड इसको कन्वर्ट कर दिए टू बाई में ट्वेंटी फाइव हमारा सिंपलेस्ट फॉर्म में हो गया। ठीक, यह देखिए पॉइंट टू टू फाइव है तो ये हो जाएगा zero point two two five, two two five by में डेसिमल प्लेसेस कितने हैं? तीन, तो तीन हो जाएगा, यानी वन पे थ्री जीरो यानी थाउजेंड। और इसको कर लेंगे कन्वर्ट सिंपलेस्ट फॉर्म में, कन्वर्ट करने के बाद हमको मिलेगा नाइन बाई फोर्टीन, फोर्टी। और यहाँ पे है सिक्स पॉइंट जीरो थ्री, तो पॉइंट हटाएंगे तो six point six hundred three by में हंड्रेड, ये तो किसी से जाएगा नहीं, किसी से कटेगा नहीं, ये ऑलरेडी सिंपलेस्ट फॉर्म में है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। आगे है हमारा converting a fraction into decimal. अब एक फ्रैक्शन को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, तो कुछ स्टेप्स हैं, उसको फॉलो करते हुए हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। स्टेप वन जो हमारा है कि divide the numerator by denominator till a non zero remainder as obtained. क्या करना है, नोमिनेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड कर देना है। Put a decimal point in the dividend as well as in the quotient. अब डेसिमल को क्या कर देना है, क्वोशेंट में डालकर फिर रिमाइंडर को पे जीरो डालना है और फिर उसी तरह डिवाइड करते चले जाना है। जैसे देखिए एग्जाम्पल है twenty seven by four, four से ट्वेंटी सेवन को डिवाइड करते हैं, सिक्स टाइम जाएगा ट्वेंटी फोर, सेवन से फोर को सब्ट्रैक्ट करेंगे थ्री और पॉइंट, अब देखिए थ्री तो रिमाइंडर बच गया, तो अब यहाँ पे पॉइंट हम लोग डालेंगे यानी डेसिमल डालेंगे और यहाँ पे जीरो हो जाएगा। ठीक, जैसे ही यहाँ पे हम डेसिमल डालेंगे ये हमारा जीरो हो जाएगा। ठीक, तो फोर से थर्टी सेवन टाइम्स जाएगा ट्वेंटी एट होगा, तो थर्टी से ट्वेंटी एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे टू और फिर जीरो ये अपने आप, तो अपने आप सर कहाँ से, क्योंकि यहाँ पे डेसिमल है। अब आपको जहाँ तक ले जाना होगा आप जीरो डालकर ले जा सकते हैं। ठीक, अगर जब तक से कट ना जाए या तब तक से आप ले जा सकते हैं। तो ट्वेंटी आया, फोर फाइव से ट्वेंटी कट गया, तो इस तरह से हमारा फाइंड क्या हुआ सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, इसको हम लोग ने डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया। चलिए एक और देखते हैं। हमारा यहाँ पे है two whole five by eight, ठीक, तो एट में टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्सटीन, और सिक्सटीन में फाइव ऐड करेंगे तो वो होगा ट्वेंटी वन बाई एट होगा। Yes sir, twenty one by eight. अब एट से ट्वेंटी वन को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। ठीक, तो एट से ट्वेंटी वन को डिवाइड करेंगे टू टाइम्स, तो ट्वेंटी वन से टू सिक्सटीन जाएगा, सिक्सटीन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना बचेगा फाइव। अब तो फाइव नहीं जाएगा, तो इसको हम यहाँ पे डेसिमल डालेंगे। डेसिमल डालते ही हमारा रिमाइंडर में जीरो ऐड हो जाता है, अपने आप यहाँ पे जीरो आ जाता है। ठीक, अब देखिए ये 50 जो है सिक्स टाइम जाएगा, 48 हो जाएगा, फिर टू आया, फिर जीरो अपने आप हम डाल दिए, टू टाइम सिक्सटीन हो गया, फिर घटा जीरो फोर, फिर अपने आप हम जीरो डाल दिए। देखते हैं आप लोग जीरो हम डालते चले जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि अभी तक हमारा कटा नहीं है, कट के रिमाइंडर जीरो नहीं आया है। ठीक, फाइव टाइम्स यहाँ पे कट के हमारा रिमाइंडर क्या हो गया, जीरो हो गया। इस तरह से हम लोग ने क्या किया, कन्वर्ट कर लिया एक फ्रैक्शन को किसमें, डेसिमल में। ठीक, आगे हमारा है एडिशन ऑफ डेसिमल। क्या है, एडिशन ऑफ डेसिमल। इसमें हमारा है स्टेप वन कि convert the given decimal into like decimal. जो भी डेसिमल रहेगा आपको उसको किसमें कन्वर्ट कर लेना है, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर लेना है। ठीक, स्टेप टू में आपको क्या करना है कि add as in the case of whole number, और जैसे आप होल नंबर्स को ऐड करते हैं उसी तरह क्या कर देना है आपको, उसको ऐड कर लेना है। ठीक, ठीक है सर। और स्टेप थ्री में क्या करना है कि in the sum put the decimal point directly under points in the endness, और जहां पॉइंट है वहीं पे आपको ऐड करके रिजल्ट में पॉइंट को पुट कर देना है। सेम डेसिमल प्लेसेस होने चाहिए। जैसे देखिए एग्जाम्पल में है हमारा ऐड 36.4, 273.03, 273.06, 9.397 एंड 68। सबको हमने लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करते हुए तो 36.400, 373.060, 9.397, 68.000। सबको देखिए सबका डेसिमल प्लेस 333 हो चुका है। हाँ सर, चलिए सबको अब जैसे नॉर्मली हम लोग ऐड करते हैं वैसे ऐड कर देंगे। देखिए जीरो में सेवन को ऐड करेंगे सेवन, नाइन में सिक्स को ऐड करेंगे फिफ्टीन का फाइव वन कैरी हो जाएगा, four three seven and one eight, point का अपने जगह पे point, nine eight seventeen, seventeen three twenty, twenty six twenty six का सिक्स टू कैरी हो जाता है, seven three ten, ten six sixteen and two eighteen का एट वन कैरी हो जाता है और थ्री वन यहाँ पे फोर हो जाएगा। ठीक, यस सर, बहुत बढ़िया। चलिए कुछ आप लोगों को प्रॉब्लम्स दिए गए हैं, यानी कि क्वेश्चन दिया गया है, उसको आप लोग को सॉल्व करना है। तो चलिए अभी हम खुद सॉल्व करते हैं, सॉल्व करके दिखाते हैं कि इसको कैसे आप लोगों को बनाना है। चलिए देखिए इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। पहला क्वेश्चन हमारा है कि convert each of the following in a simplest form. ठीक, प्रत्येक को क्या करना है, सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है।
तो देखिए यहाँ पे पॉइंट एट है तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, एट बाई में टेन कर लेंगे और ये कट जाएगा four times and five times, तो क्या आया फोर बाई में फाइव। इसको करेंगे तो ये सेवेंटी फाइव बाई में हंड्रेड हो जाएगा और ट्वेंटी फाइव के टेबल से ये थ्री टाइम्स कटेगा और ये फोर टाइम्स ये कट के आएगा थ्री बाई फोर। ठीक, इसको अगर करते हैं तो ये हो जाएगा सिक्स बाई में हंड्रेड, इसको कट थ्री टाइम्स और फिफ्टी टाइम्स तो ये हो जाएगा थ्री बाई फिफ्टी। इसको अगर किया जाए तो ये two hundred eighty five by में थाउजेंड हो जाएगा। इसको फाइव से डिवाइड कीजिए तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थ्री रिमाइंडर फाइव सेवन जाए और ये फाइव से फाइव टू जा टेन यानी कि टू हंड्रेड यानी फिफ्टी सेवन बाई में टू हंड्रेड। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा कि convert each of the following into a decimal. अब इन सबको क्या करना है, डेसिमल में कन्वर्ट करना है। ठीक, क्या चीज़ में कन्वर्ट करना है, डेसिमल में। देखिए फोर्टी सेवन बाई टेन, तो देखिए पॉइंट जीरो, तो जितना नीचे जीरो होंगे उतना पॉइंट उतना प्लेसेस हमको डाल देना है। यहाँ पे टू प्लस टू जीरो है तो टू प्लस पॉइंट के बाद होना चाहिए, तो यानी फाइव सिक्स एट से ट्वेंटी फाइव को आपको यहाँ पे डिवाइड करना होगा। चलिए डिवाइड कर देते हैं एट से ट्वेंटी फाइव को। एट थ्री जाए twenty four, one point zero one times eight two, ten में से टू घटेगा जीरो, फिर जीरो, टू टाइम्स सिक्सटीन, यह बचेगा फोर, फिर जीरो, फाइव टाइम्स फोर्टी कट गया। अब हमारा क्या आया, इसको हम लोग लिख सकते हैं three point three point one two five. ठीक, अब इसको करना होगा तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में टू ऐड करेंगे सेवनटीन बाई फाइव, और फाइव से अब सेवनटीन को क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू पॉइंट डाल दिए, जीरो ऐड हो गया, फाइव फोर जा ट्वेंटी, इस तरह से हमारा क्या हुआ थ्री पॉइंट फोर हो गया। ये तो हमारा थ्री पॉइंट फोर हो गया। इसको करेंगे तो ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, फिफ्टी में टू ऐड करेंगे फिफ्टी टू बाई ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव से फिफ्टी टू को डिवाइड कर दीजिए, तो डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, टू रिमाइंडर, पॉइंट डाले, यहाँ पे जीरो नहीं जाएगा क्योंकि ट्वेंटी फाइव तो बड़ा हो गया, ट्वेंटी छोटा हो गया, फिर जीरो यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे भी जीरो एक और बढ़ जाएगा, ट्वेंटी फाइव एट जा टू हंड्रेड, इस तरह से कट गया। तो हमारा क्या आया, टू पॉइंट जीरो एट। ठीक, चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है कि convert each of the following into like decimal. सबको किसमें कन्वर्ट करना है, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो चलिए लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए हमने आप लोगों को क्या बताया है कि सबके सबको पॉइंट के बाद डेसिमल प्लेसेस जो होने चाहिए इक्वल होने चाहिए। तो जरा इसमें देखिए, सबसे ग्रेटेस्ट डेसिमल प्लेस किसका है, टू सेवन फोर, यानी कि थ्री प्लेसेस है। तो थ्री प्लेसेस हैं तो सबको पॉइंट के बाद थ्री कर देना है डेसिमल प्लेस, यानी कि हो जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव जीरो जीरो ये वाला, ये हो जाएगा sixteen point zero three zero, ये तो ऑलरेडी है, और इसको हम लोग करेंगे one hundred nineteen point four double zero हो जाएगा। चलिए इसको करते हैं, इसमें भी देखिए पॉइंट के बाद कितने डेसिमल प्लेसेस हैं, सबका ये सबसे ज़्यादा है sixty seven, two decimal place, तो सबको टू टू कर देंगे, five zero, zero point six seven, fifteen point six zero और फोर पॉइंट जीरो जीरो। ठीक, चलिए बहुत बढ़िया। और भी क्वेश्चन है देखा जाए तो इस क्वेश्चन में है कि arrange the following in a ascending order. इन सबको किसमें कन्वर्ट करना है, असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट करना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट करने के लिए हमने बताया है कि सबको आप किसमें कन्वर्ट कर लीजिए, लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए। तो लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हमको देखना होगा कि हाईएस्ट किसका है, तो ये तीन है, तो सबको थ्री थ्री कर लीजिए। तो यानी यहाँ पे कितना जीरो हो जाएगा, दो ठो, यहाँ पे वन, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे दो ठो और यहाँ पे वन, और ये तो तीन है ही। ठीक, चलिए अब इसको क्या करेंगे, इसको करना क्या है, कुछ नहीं करना है। चलिए असेंडिंग ऑर्डर में इसको कन्वर्ट करना है, तो असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले छोटा होता है, देखिए तो सबसे छोटा हमको ये नज़र आ रहा है, तो इसको लिख लेंगे सबसे पहले कि zero point five double zero, greater का साइन देंगे, स्मॉलर का साइन देंगे, फिर उसके बाद बड़ा कौन है, ये है, देखिए फाइव जीरो जीरो था, यहाँ पे फाइव जीरो फाइव है, तो यानी कि जीरो पॉइंट फाइव जीरो फाइव। उसके बाद बड़ा कौन है, तो उसके बाद देखिए जीरो जीरो, अब फोर है तो फोर यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे फाइव है, यानी सबसे पहले ये है, तब इसको डालेंगे four point five eight zero, ठीक। फिर इसके बाद इसको डालेंगे four point six double zero, ठीक। फिर इसके बाद इसको डालेंगे किसको, five point zero five zero को, five point zero five zero को, और फिर इसके यहाँ पे ग्रेटर का साइन डालते जाइए, आप कोमा डाल दीजिएगा तब पर भी कोई दिक्कत नहीं होगा। आपको ग्रेटर का सॉरी स्मॉलर का साइन बताया गया है तो स्मॉलर का साइन डालते चले जाइए, ठीक। इस सबसे बड़ा ही है, यानी कि seven point three two zero, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखते हैं। इसको भी उसी तरह करेंगे, इसको भी लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए, लाइक में डेसिमल में फ्रैक्शन में। देखिए सबसे ज़्यादा थ्री है, थ्री प्लेसेस इसको भी कर देते हैं। चलिए थ्री प्लेसेस सबका हो गया। अब देखिए सबसे छोटा, सबसे छोटा six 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 two two zero, देखिए जीरो आया, जीरो टू डबल जीरो, यहाँ पे टू जीरो टू हो गया, यानी कि सबसे छोटा ये हो गया, तो zero point two double zero, ठीक। फिर साइन, फिर उसके बाद ये होगा zero point two zero two, फिर इसके बाद, फिर इसके बाद यहाँ पे हमारा ये देखिए ये दोनों में तो इससे ये होगा टू पॉइंट टू डबल जीरो, फिर उसके बाद two point two zero two, फिर इसके बाद हमारा zero six point zero eight zero, फिर उसके बाद हमारा six point eight double zero, फिर उसके बाद six point eight four zero, six point eight four zero, ठीक। समझ में आ गया। अब देखिए इसको क्या करना है कि arrange the following in descending order. Descending order में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो फिर इसको भी वही प्रोसेस करेंगे। सबको क्या कर देना है, इक्वल डेसिमल प्लेसेस कर दीजिए, ठीक, हो गया इक्वल डेसिमल प्लेसेस। अब इसको सॉल्व करते हैं, तो इसमें सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट नंबर तो ये हो गया seventy four point four zero greater than, फिर उसके बाद हमारा एट पॉइंट थ्री फोर, फिर उसके बाद सेवन पॉइंट फोर फोर, फिर उसके बाद सेवन पॉइंट फोर जीरो, फिर उसके बाद सबसे लास्ट जीरो पॉइंट सेवन फोर, ठीक।
इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो इसमें भी सबको लाइक में कन्वर्ट कीजिए, ठीक। देखिए यहाँ पे थ्री था इसलिए हमने सबको थ्री कर लिया डेसिमल प्लेसेस। अब इसमें सबसे ग्रेटेस्ट कौन है, सबका देखा जाए तो टू टू है, चलिए कोई दिक्कत नहीं। इसका six two zero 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 three यानी सबसे बड़ा ये नज़र आया, तो इसको लिखेंगे टू पॉइंट सिक्स जीरो जीरो। फिर इसके बाद बड़ा कौन है, तो इसके बाद तो सर ये बड़ा है क्योंकि पॉइंट के बाद इसका टू है, नहीं इसके बाद पहले तो ये है तो two point three double zero, फिर इसके बाद ये है two point two six zero, फिर इसके बाद ये है two point zero six zero, और सबसे लास्ट में हमारा कौन है टू पॉइंट जीरो जीरो सेवन, ठीक, यस सर। चलिए अब यहाँ पे है हमारा ऐड, तो ऐड करना देख लेते हैं। फर्स्ट हमारा जो है सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटीन, देखिए यहाँ पे पहले सिक्सटीन डेसिमल जीरो पॉइंट हमारा एट पॉइंट सॉरी ये है हमारा एट पॉइंट सेवन, फिर है zero point nine four, zero point nine four, six point eight है और सेवन पॉइंट सेवन सेवन है। अब सभी सबको लाइक में कन्वर्ट कर देते हैं, कर दिए, हो गया। अब इसको ऐड कर देते हैं, इसी तरह ऐड करेंगे, याद रखिएगा, ठीक ना। सेवन में फोर ऐड करेंगे, eleven one carry, nine seven sixteen, sixteen and eight twenty four, twenty four में सेवन एंड करेंगे थर्टी वन, थर्टी वन और and one thirty eight, three carry, point का अपनी जगह पे point, eight six fourteen, fourteen six twenty, twenty and seven twenty seven and two twenty nine, two carry, two and one three, ठीक, कोई दिक्कत नहीं सर। चलिए बहुत बढ़िया, नहीं तो चलिए सेकंड को ऐड करते हैं, लिखते हैं 18.6, ठीक, फिर है two hundred six point three seven, फिर आगे है eight point zero zero eight, फिर ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर, फिर सिक्स पॉइंट नाइन। चलिए सबको क्या करेंगे, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक। चलिए लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं, जीरो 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 जीरो। अब चलिए ऐड करते हैं, देखिए यहाँ पे भी फिर भी चलिए अब हो गया सब। तो एट का एट, सेवन का seven, nine four thirteen, thirteen three sixteen, sixteen six twenty two, two carry, six six twelve, twelve eight twenty, twenty six twenty six, twenty six में एट ऐड करेंगे थर्टी फोर, थर्टी फोर में कितना ऐड करेंगे, टू ऐड करेंगे, तो थर्टी फोर में टू ऐड करेंगे तो थर्टी सिक्स के six, three carry, two one three, एक मिनट फिर से स्क्वायर किया जाए, nine four thirteen, thirteen three sixteen, sixteen six twenty two का टू, टू कैरी। चलिए six six twelve, twelve eight twenty, twenty six twenty six, twenty six में एट जोड़ेंगे थर्टी फोर, और थर्टी फोर में टू जोड़े thirty six, three carry, two one three, three three six और टू का टू, यही हमारा क्या हो गया, ऐड हो गया। ठीक, चलिए सी वाले को जोड़ते हैं। सी वाले में है twenty six point nine, nineteen point seven four, two hundred thirty one point seven six nine, seventy four नहीं seven four, zero point zero four eight. ठीक, लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिए, हो गया।